पिथौरागढ़ के मुआनी क्षेत्र में राजकीय महाविद्यालय को बने हुए चार साल हो गए, लेकिन चार साल बाद भी महाविद्यालय की स्थिति जस की तस बनी हुई है। दरअसल 2013 से अभी तक जमीन का स्थानांतरण होने के बाद भी भवन की स्वीकृति नहीं मिल पाई, जिसकी वजह से छात्र छात्राओं को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। यही नहीं, भवन नहीं होने की वजह से छात्र छात्राओं के बैठने की भी कोई व्यवस्था नहीं है। वहीं जब महाविद्यालय की स्थिति पर मुख्य विकास अधिकारी से बात की गई तो सुनिए उन्होंने क्या कहा।
ये महाविद्यालय की जो स्थिति है इसके संबंध में मुख्य मुख्य शिक्षा अधिकारी को अभी निर्देश दिए जाएंगे कि जो शासन को उन्होंने प्रस्ताव भेजा है उसका फॉलोअप करें। शासन को उसमें प्रस्ताव गया हुआ है, अभी तक सैंक्शन होके नहीं आया है तो, लेकिन तब तक जब तक सैंक्शन नहीं हो जाता तब तक भी वहाँ पे ऑल्टरनेट अगर कोई व्यवस्था है तो उसके बारे में बा, बात की जाएगी और अगर व्यवस्था की जा सकती है तो बिल्कुल कराई जाएगी।
बहरहाल सीडीओ छात्र छात्राओं के लिए जल्द ही बेहतर व्यवस्था देने का आश्वासन दे रही हैं, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि आखिर महाविद्यालय में शिक्षा को लेकर छात्र छात्राओं को कब बेहतर सुविधा मिलेगी। Punjab Kesari Tv के लिए पिथौरागढ़ से यशवंत माहर की रिपोर्ट।